हेलो दोस्तों, lovely inu के बारे में बात करने वाले हैं। काफ़ी अच्छे अच्छे अपडेट से गुड न्यूज़ भी है मार्केट के रिगार्डिंग भी। जैसा कि अगर आप शिबा इनू, डोज कॉइन और बिटकॉइन की बात करें तो इनका एक्सेप्टेंस ओवरऑल जो वर्ल्ड वाइड है वो बढ़ता जा रहा है। एटीएम भी, इसके जो ऑफलाइन एटीएम्स थे वो भी नए बन चुके हैं दो और, जैसा कि बैलेंसिगा ने भी अभी एक्सेप्ट किया है as a payment method Shiba Inu, Dogecoin और बिटकॉइन को। तो इनसे ओवरऑल Crypto को कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी मिल रही है। अगले ही महीने स्टार्टिंग वीक में ही जो Crypto एशिया इवेंट होने वाली है वो सबसे बड़ी इवेंट रह सकती है। जैसा कि दुबई एक्सपो हुआ था, दुबई एक्सपो भी काफ़ी बड़ा इवेंट हुआ था, काफ़ी सक्सेसफुल भी उसको माना जाता है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम वहाँ पर यह थी कि जो रशिया यूक्रेन वार चल रहा था उसका इंपैक्ट जो था वो उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन अभी न्यूट्रल सा हो गया। तो इस वजह से कहा जा रहा है कि जो एशिया इवेंट होने वाली Crypto एशिया इवेंट वो थोड़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रह सकती है दुबई एक्सपो के कंपेरिजन में। और lovely inu की बात की जाए तो भैया ये इवेंट इसके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। अभी मार्केट की बात करें, कल थोड़ा सा बुलरन देखने को मिला था, थोड़ा बहुत ज़्यादातर मीम कॉइन्स में, लेकिन lovely inu में आज भी वही सेम बुलरन दिखाई दे रहा है। इसकी प्राइस जो है जैसा कि आप देख सकते हैं थ्री सेवन तक आ चुकी है और अभी अगर इसी तरह से ये चलता रहा कल तक अगर इसका प्राइस और भी ग्रीन में गया तो फोर की सीरीज में आ जाएगी। अब जिसने भी इसकी बिल्कुल लोअर लोअर प्राइस पर इसको खरीदा होगा ये लगभग अपने प्रीसेल प्राइस को टच करके आया है दोस्तों। आज इसके हम रोड मैप को भी देखने वाले हैं क्योंकि उसमें काफ़ी चीज़ें छुपी हुई है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है, लास्ट तक वीडियो में बने रहेगा। सबसे पहले इसके ट्विटर पर जो इसका ट्रेंड बना हुआ है उसको देखने वाले हैं। ट्विटर पर तो ये काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है, ये बात तो क्लियर हो चुकी है। पिछले अगर दो तीन वीक की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा एक्टिव नजर आ रहे हैं, लेकिन ये कुछ updates नहीं ला रहे हैं अलग से, जैसे कि एक्सचेंजेस की बात नहीं हो रही। टेलीग्राम पर भी जो अपडेट जो होल्डर्स हैं वो यही पूछ रहे हैं कि आपकी ब्लॉकचेन कब आ रही है, वॉलेट कब आ रहा है, या जो भी वॉलेट तो सॉरी आ चुका है, एक्सचेंज कब आ रहा है, ये सारी चीज़ों पर कंटिन्यूसली क्वेश्चन चल रहा है। लेकिन बर्निंग की और एक्सचेंज लिस्टिंग की बात इतनी ज़्यादा नहीं हो रही जो पहले हुआ करती थी। कहीं ना कहीं ये ज़्यादातर ट्विटर पर एक्टिव रह रहे हैं, तो इस वजह से जो होल्डर्स थे वो कहीं ना कहीं थोड़े से कहने का मतलब उनको सेटिस्फेक्शन मिल चुका है कि कम से कम इनसे जो इंगेजमेंट है वो थोड़ा बढ़ तो गया है पहले से। अब जैसा कि अगर इसी ट्वीट की बात करें, जैसा कि तेरह घंटे पहले इन्होंने ये पिन करके भी रखा हुआ है। अब सबसे बड़ी बात यह कि इन्होंने लवली लिखा हुआ है और lovely will cross this month ऐसा ऐसा करके seven zero six zero six zero ऐसा टाइप का। अब इसकी प्राइस को कितना दिखा रहे हैं, five dollar, one dollar, eight dollar. अब ये तो बिल्कुल मजाक वाली बात लग रही है जो होल्डर्स इसको लंबे समय से जानता है, क्योंकि lovely inu को हर कोई जानता है, इनकी टीम को भी हर कोई जानता है, माइंड गेम में नंबर वन है शुरू से। लेकिन इस तरह का ट्वीट करना और वन थाउजेंड एक्स जेम लिखना, बी एस सी जेम, ये सारा कुछ इस तरह से ये लिख रहे हैं, तो भैया ये चीज़ कहीं ना कहीं जो ड्रीम था इनका स्टार्टिंग से वही चीज़ होने पर ही ये नज़र आता है। अब इस तरह के ट्वीट कर रहे हैं तो लोगों को या तो ये ट्विटर पर और ज़्यादा कहीं ना कहीं फंसाना चाहते हैं, अट्रैक्ट करना चाहते हैं, उस वजह से भी हो सकता है, एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी भी हो सकती है। लेकिन एक चीज़ और भी देखने वाली है, जब से इन्होंने वेबसाइट रीडिज़ाइन किया है तो भैया वहाँ पर इनका जो एनिवर्सरी आने वाला है वहाँ पर ये टेन एक्सचेंजेस पर लिस्ट होने वाले हैं, वो भी काफ़ी बड़ी बात रहने वाली है। कुछ लोग ये भी पूछते हैं कि इनका एक दो महीने में जैसा कि एनिवर्सरी को काफ़ी बड़ा चीज़ माना जा रहा है, तो काफ़ी कमेंट्स मुझे ऐसे भी देखने को मिले थे कि एनिवर्सरी तक इसका प्राइस कितना जा सकता है। तो भैया अगर ये दस एक्सचेंजेस पर वाकई लिस्ट होंगे, जिनमें से कुछ एक दो भी अगर टायर वन एक्सचेंजेस होते हैं, तो भैया इसी सप्लाई के साथ भी ये दो जीरो किल कर सकता है फॉर श्योर। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। तो प्रॉफिट बुक आपको उस टाइम पे करना ही डेफिनेटली है, क्योंकि एक डॉलर, दो डॉलर, छः डॉलर ये जो भी दिखा रहे हैं आपको इस पर बिल्कुल बिलीव नहीं करना है। आपको टाइम रहते अपना प्रॉफिट बुक करना है, पूरा सेल कभी भी नहीं करना है, क्योंकि आपको लॉन्ग टर्म होल्ड करके भी रखना है। जैसा कि मैंने आपको बोला हुआ है कि एक डॉलर के लिए आपको दो तीन साल तक इसको होल्ड करना ही पड़ेगा।
हो सकता है उससे पहले भी हो जाए, लेकिन दो तीन साल आप मैक्सिमम लेके चलिए ताकि आपको वेटिंग टाइम इतना बुरा ना लगे, सिंपल सी बात है, ठीक है। Lovely is the place to learn and trade. अब ये ज्ञान व्यान तो बांट रहे हैं, एजुकेशन दे रहे हैं, सैतामा इनू का काम ये खुद कर रहे हैं, तो उस तरह का ट्वीट इन्होंने एक घंटे पहले किया। Describe Lovely with one amusing adjective. तो भैया कुछ लोग अब ज़्यादातर तो इनके लिए अगर आज के एक दो वीक पहले की बात होती तो भैया नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा तो इसके लिए जो एडजेक्टिव यूज़ होने वाला था वो था स्कैम। स्कैम काफ़ी इजीली इसको बोला जाता है शुरू से ही टेलीग्राम में अगर देखा जाए तो हर कोई इस पर ट्रस्ट करना काफ़ी भारी पड़ रहा है। और लेकिन सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि अभी कुछ लोग जो इसको शुरू से जानते हैं, यानी कि जो प्री सेल में होल्ड किए थे या फिर ये कह लो कि सात आठ महीने पहले से इसको होल्ड करके रखे हुए हैं, तो वो इतने ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं lovely inu से कि अब ये थोड़ा बहुत ऐसा पॉजिटिविटी भी दिखा रहा है तो भी इतने खुश नहीं है। और सबसे बड़ा पॉइंट, लेकिन मैं उनको एक राहत देने वाला हूँ दोस्तों, क्योंकि इस तरह की जो चीज़ें हो रही हैं, आप इनका जो माइलस्टोन यानी कि रोड मैप देखोगे तो इनका नेक्स्ट जो स्टेप बचा हुआ है, कहीं ना कहीं इन्होंने फेज़ वन टू थ्री फोर जो जितने भी थे उन सबको मिक्स कर दिया है। यानी कि अगर आप देखोगे यहाँ से तो अभी फेज़ का सिस्टम इन्होंने ख़त्म कर दिया, इन्होंने सिर्फ एक सिंपल एक फॉरवर्ड स्ट्रेट एक रोड मैप बनाया है, जहाँ पर जो अगला स्टेप है यानी कि लिस्ट, लवली की जो लिस्टिंग हुई थी वो लवली वी थ्री स्वैप पर ऑलरेडी हो चुकी है, यहाँ पर तो खैर होनी ही थी, खुद का ही स्वैप है तो उन पर तो लिस्टिंग हो ही जाएगा। लेकिन participate in crypto expo Asia 2020 जो कि आने वाला है अगले महीने पहले वीक के अंदर, तो ज़्यादा दिन उसके लिए बचे नहीं है, तो इनका नेक्स्ट स्टेप ही वही था। इस वजह से ये कोई चीज़ कर भी नहीं रहे और ना ही इनको ज़्यादा कोई फोर्स कर पा रहा है, क्योंकि ये इनके पास अभी एक्सक्यूज़ बन गया है कि भैया हमारा नेक्स्ट स्टेप ये है क्रिप्टो एक्सपो एशिया इवेंट में घुसना, उसमें पार्टिसिपेट करना, तो वही आने वाला है, तो वो आएगा तो करेंगे, ये चीज़ ये बोल सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट स्टेप है सबसे बड़ा और सबसे जो यू टर्न रहने वाला है, listing on ten exchanges on first anniversary, तो भैया ये भी उसके अगले महीने में आने वाला है, यानी कि अगले दो महीने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हो सकती हैं lovely inu के साथ में। अब इन्होंने लोडिंग और ये काफ़ी ज़्यादा डॉट डॉट लगा रखे हैं, यानी कि काफ़ी बीच में भी बात काफ़ी चीज़ें होने वाली हैं, यानी कि इसके अंदर ये इतने सारे प्रोडक्ट भी इनके आएंगे। अब ये सारी चीज़ें तो भैया काफ़ी आसानी से आ सकती हैं, क्योंकि क्रॉस चेन पर अगर वी थ्री स्वैप की थोड़ी बहुत मार्केटिंग होती है तो क्रॉस चेन उसके ऊपर आना इतनी बड़ी बात नहीं है। लेकिन जो मेन चीज़ रहने वाली लवली एक्सचेंज ब्लॉकचेन, अब ब्लॉकचेन की भी आपने अगर आप टेलीग्राम पर थोड़े बहुत एक्टिव रहते हैं तो आपको पता होगा कि टेलीग्राम इस चीज़ को श्योर कर रहे हैं। जो सी एम ओ करके एक जो आए थे चीफ ऑफिसर करके कुछ जो मार्केटिंग वाले, तो उन्होंने भी कंफर्म किया है कि ब्लॉकचेन इसी ईयर आने वाली है, यानी कि 2022 में ही आने वाली है। तो ये एक खुशखबरी की बात है कि अगर ये यहाँ तक पहुँचने वाले हैं, कहीं ना कहीं ये पूरे जो चीज़ें हैं 2020 के अंदर होंगी कहीं ना कहीं मार्केट में। तो भैया ये चीज़ यहाँ तक आने वाली है। अब वन डॉलर वाला टारगेट मैं अभी भी आपको नहीं दूंगा, टैगलाइन अभी भी आप इसको कहीं पकड़ मत लेना, अपने इमोशनल मत हो जाना एक डॉलर सुन के, ठीक है। तो आपको दो जीरो तक टारगेट लेके चलना चाहिए, क्योंकि टेन एक्सचेंजेस का मायने रखता है। टेन एक्सचेंजेस काफ़ी बड़ा इसको ऑडियंस देने वाला है, काफ़ी बड़ा इन्वेस्टर इसको देने वाला है, तो उस वजह से मैं बोल रहा हूँ दो जीरो ये किल कर सकता है फॉर श्योर, ठीक है। अभी वापस से पॉइंट पर आते हैं, जैसा कि ये जो कंटिन्यूसली ट्वीट वगैरह इनके चली रहे हैं। अभी इनका नौ घंटे पहले एक ट्वीट आया था, share crypto currency tip जो आपने सीखा है अपने ट्रेडिंग एक्सपीरियंस से। तो इन्होंने एक ट्वीट एक बार पहले भी किया था कि हमने काफ़ी कुछ सीखा है मार्केट से, जो पहले हमसे पहले लॉन्च हुए थे मीम कॉइन और जो बाद में हुए तो उनसे काफ़ी कुछ सीखने को मिला है। तो ये मास्टर तो हैं, ये चीज़ कहना गलत नहीं, क्योंकि आप खुद सोचिए कि पिछले एक साल, लगभग एक साल हो ही गया, अभी तो एनिवर्सरी आने वाला है, पिछले एक साल से इतने अपने कहने का मतलब जितने भी यूज़र होंगे, अब वो एक लाख हों, दो लाख हों, अगर इनके ट्विटर फॉलोवर की उनसे देखा जाए तो भैया दो तीन लाख तो है ही है, ठीक है। अब अगर इतने लाख बंदों को ये कहीं ना कहीं इंगेज करके रख सकते हैं, चाहे वो माइंड गेम खेल के कैसे भी, तो ये चीज़ कहना बिल्कुल भी गलत नहीं है कि lovely inu की टीम काफ़ी दमदार है, ठीक है। अब जैसा कि हर प्रोजेक्ट जो है, चाहे वो कोई भी हो, चाहे Crypto कितने भी बड़े इन्फ्लुएंसर हो, वो ज़्यादातर ज्ञान दे रहे होते हैं पैनिक सेलर्स के ऊपर। मार्केट क्रैश हुआ, panic seller, panic seller word काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, लेकिन देखिए इन्होंने कुछ नया ही निकाला है, पैनिक बायर्स, यानी कि कुछ लोगों ने थोड़ा सा डाउन हुआ तो यहाँ पर खरीदा, ठीक है, और और भी ज़्यादा डाउन चला गया, तो इस वजह से इन बायर्स को जिन्होंने भी यहाँ पर खरीदा था तो ये उनको पैनिक बायर बोल रहे हैं। अब पैनिक बायर का मतलब ये हो गया कि फटाफट से खरीदने वाला। ये चीज़ तो हम भी बोलते हैं कि तुरंत कभी भी कोई भी डिसीजन नहीं लेना चाहिए, जैसा कि टेरा लूना के साथ। टेरा लूना की प्राइस छः सात हज़ार थी, अब हर कोई जानता है छः सात हज़ार, पाँच हज़ार, आठ हज़ार पर वो ट्रेड करे, इंडियन रुपये की मैं बात कर रहा हूँ। अब अचानक से अगर वो किसी को सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये या साठ सत्तर रुपये नज़र आएगा तो बिना सोचे समझे उसमें एंट्री लिए काफ़ी लोगों ने, और ऐसा हुआ है। और ये चीज़ काफ़ी आर्टिकल में भी देखने को मिली है कि लोगों को भारी भरकम नुकसान हुआ है टेरा लूना की वजह से। अगर किसी ने थोड़ा सा उसको वेट किया होता, अच्छे से समझा होता कि सिचुएशन क्या है, तो लोगों को पता चलता कि यूएसटी की वजह से क्रैश हुआ है। अब जब तक यूएसटी का प्राइस वन डॉलर नहीं होगा तो इसमें और भी ज़्यादा क्रैश आने वाला है, तो वो थोड़ा समझदारी से एंट्री ले पाते, लेकिन ऐसा करने से गड़बड़ तो हो ही जाती है। इसलिए थोड़ा मतलब इंस्टिंक्ट मत हुआ करो, थोड़ा पेशेंस दिखाना जरूरी है किसी भी डिसीजन को लेने के लिए, और यही एक समझदारी है कहीं ना कहीं Crypto इन्वेस्ट के इन्वेस्टमेंट अगर आप करते हो तो, ठीक है। अब जो लास्ट में आपको चीज़ बताने वाला हूँ कि आपको दो जीरो किल करने का टारगेट रखे रख के चलना है अगले दो महीने तक, क्योंकि एनिवर्सरी पर अगर ये टेन एक्सचेंजेस पर लिस्ट नहीं होते तो लवली की हालत फिर से ख़राब होने वाली है। इनके ट्विटर फॉलोवर जो हैं वो और भी ज़्यादा घट जाएंगे, क्योंकि अब इतना ज़्यादा पेशेंस नहीं होता है, मेरा खुद का भी टूट जाएगा क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा अब तो, क्योंकि इतने ज़्यादा इनके जो वॉलेट वगैरह सारी चीज़ें लोडिंग ये सब चीज़ें आई जाएंगी। तो भैया फिर ये जो चीज़ है, भले ये दो साल बाद कर दो, लेकिन ये चीज़ें तो करो ना जो आप अगर एक दो स्टेप बढ़ रहे हो तो। अब इसमें बर्निंग अगर कभी भी होती है इन सब चीज़ों से पहले, तो इसका प्राइस कहीं ना कहीं टेन एक्स फिफ्टीन एक्स तक भी जा सकता है, क्योंकि इसमें अब पॉजिटिविटी थोड़ी बहुत तो बढ़ती हुई नजर आ रही है कंटिन्यूसली। और सबसे पॉजिटिव पॉइंट मैंने आपको पहले ही बोल दिया कि ट्विटर पर ये काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है, तो लोगों को एंगेजिंग लगता है, इस वजह से इसको सपोर्ट अब मिलेगा, बढ़ेगा। अब जो लोग इसको होल्ड करके रखेंगे वो फायदे में रहने वाले हैं, और ये चीज़ आप भी मानते होंगे। फिलहाल ये था इस वीडियो में lovely inu के रिगार्डिंग। अगर आपको इन्फॉर्मेशन और भी चाहिए अलग अलग टोकन्स की या नए टोकन्स की या उनका रिव्यू चाहिए, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे थोड़ा ऑर्डर वगैरह दे दीजिए कमेंट में। फिलहाल के लिए बाय बाय, thank you.